क चले स्वागज़त है आप सभी का इस बहुत ही शांदार सेशन में क्योंकि आज हम करने वाले हैं चैप्टर त्री यानि चैप्टर थ्री आपके प्रोज सेशन का ठीक है अ पींच ऑफ इसनफ बहुत ही शांदार चेप्टर एपींच आफ इशनफ एपींच आफ इसनफ का वन सट वीडियो इससे पहले आप यह दी दो चेप्टर भारतीज्म इंडियन सिब्लाइजेशन भारतीज्म आई होम नहीं देखे होंगे तो प्लीज जाकर उस दोनों चैप्टर को आप लोग देख लिजे उसका व चीजों को एक्स्प्लेइन किया है कि आपको पढ़कर मजा भी आ जाएगा कोशन यह दिया बनाईएगा तो एक भी ऐसा अब्जेक्टिव यह सब्जेक्टिव कोशन है मतब नहीं है जो आप से नहीं बनेगा ठीक है ना तो चलिए ज्यादा वक्त नहीं लेंगे हमें स्ट प्लेन करेंगे तुरंट आप जाकर जल्दी से अब्जेक्टिव बना लिजेगा पूरे वीडियो को देखने के बाद ओके लेडस बीगिन तो सबसे पहले इपींच ओफिस नफ के राइटर कौन है तो मनोहर माल गौन कर ठीक है न जी आपको याद रखना है सबसे पहला मन मनोहर माल गौन कर इसके राइटर है रुख ये गगा ध्यान दिजियेगा ध्यान से समझना है इस चाप्तर में जो मनोहर माल गौन कर है वो अंडर सेक्रेटरी ठीक है ना वो अंडर सेक्रेटरी ठीक है अंडर सेक्रेटरी का ठीक है मतलब अंडर सेक्रेटरी के भूमिका में है आप से पुछेगा कि हुआ राइटर राइटर कौन थे या नेरेटर कौन है या कौन थे इस chapter में तो आपको जवाब देना पड़ेगा कि इस chapter में जो आपके narrator है जो आपके writer है मनो मनोहर मालगॉन कर ओक्या है जी under secretary है ठीक है ओके अच्छा जी ए पींच of snuff में मेन जो कारेक्टर है, ठीक है न, वो है नानू काका, बहुत ही इंट्रेस्टिंग, बहुत सांदार, ठीक है, वो किस, कौन है जी, नानू काका, नानू काका और सबसे पहले हम आपको बता दें कि जो अंडर सेक्रेटरी यानि राइटर में रिलेशन है तो ये राइटर के मामा है मैटरनर अंकल भी लिखा जा सकता है अंकल ये मनोहर ठीक है न माल गौन करके ठीक है न यह कौन है जी तो यह क्या है मामा जी है याद रखिएगा ठीक है मामा जी को हम लोग लिख सकते हैं मैटरनल अंकल तो यहां से आपके question पुछेगा सबसे पहला a pinch of snuff is written by तो क्या जबाब होगा मनोहर मलगौनकर मनोहर मलगौनकर has written the chapter तो आपका जबाब क्या होना चाहिए फिर भी आप मतलब वहां पर आपका जबाब क्या होना चाहिए कौन मनोहर मलगौनकर ने कौन सा चैप्टर लिखा है तो आप इंच ओ फिस नफ यह जो चैप्टर है ना यह कॉमेडी और एडवेंचर कॉमिक देता है कॉमिक और एडवेंचर से भरा हुआ है साहस से भरा हुआ है कॉमिक मतलब कमेडी और एडवेंचर से भरा हुआ है आपको याद रखना है कमेडी और एडवेंचर से भरा हुआ कौन सा चेप्टर है तो a pinch of snuff ठीक है introduction से आपका यहीं पुछेगा और पुछा जा सकता है कि मनोहर माल गौनकर का जनम कब हुआ है तो 1913 में याद रखना है इनका मृतु नहीं दिया हुए क्योंकि जिस समय ये book published हो रहा था that time he was alive उसमय क्या थे जी तो ये जिन्दा थे इसलिए मतलब इसमें इन इतना चीज क्लियर हो गया सबसे पहला बात अपींच of snuff को किसने लिखा है मनोहर माल गौनकर ठीक है दूसरा नंबर ये राइटर इसमें क्या है जी तो अंडर से क्रेटरी है और इसमें मेल करेक्टर ये तो भाई आपसे पूछेगा ही पूछेगा नानु काका और नानु उइक हम काका के पास इतना है मतलब हाह बोल सकते जूट बोलने का अ के पास जबर जश्ट ठीका ना इनके पास जबर जबर जफीय का है पता ना कहां से तरीका यह ला है जो चैफ्टर पढ़े होंगे बहूत ज्यादा इंट्रेस्टिक है अच्छा जी सबसे जो पहला बात है अम बोलना आप लोगों से भूल गए कि ये जो चैप्टर है न माइडियर ये आपका एक सौर्ट स्टोरी है ये आपका क्या है जी तो सौर्ट स्टोरी है ठीक है तो फिर से एक बार एपींच अफिसनप मनोहर मालगौनकर के द्वारा लि प्राइटर के यानि अंडर सेक्रेटरी के मामा जी है मैटरनल अंकल है कौन जी नानुका का ठीक है इतना कोई दिक्कत नहीं है इतना का आप जल्दी से चाहो तो स्क्रीन सोट ले सकते हो आईये हम लोग आगे समझते हैं यहां स्टार्ट होता है अब पींच आफिसनफ का मतलब और सब्सकुरना एकतर अब सकते हैं चुटकी एक चुटकी खैनी हम लोग इसको बोल सकते हैं इसमें में करेक्टर जो है नानू काका का सबसे पहले नानू काका का आगमन होता है किसके यहाँ अपने बहन के घर यानि हम लोग बोल सकते हैं ठीक है कि राइटर के घर यानि मनोहर मालगौनकर के घर नानू काका का आगमन होता है सबसे पहले mother announce करती है तो इस chapter में ऐसा भी question पुछा जा सकता है my dear student कि किसने बताया था who said that या who informed that ऐसे पुछ सकता है your nanu kaka is coming किसने कहा था तो writer's mother writer's mother यानि writer के मा ने ऐसा information दिया था ठीक है writer के मा ने दिया था information कि तुम्हारे nanu kaka तुम्हारे mama और मेरे भाई का आगमन हो रहा है ठीक है ठीक है लेकिन ये mama और भांजे का relation जो है वो कोई बढ़िया नहीं रहता है writer ये सोचते हैं कि मेरे mama ना है क्योंकि वो जानते थे कि mama यदि आएंगे ता I will get a lots of problem हमारे यहां भी जब relation में कोई आता है तो बहुत सारा problem भी होता है कुछ relation से और कुछ में हम लोगों को फायदा भी हो जाता है खुसी भी होता है कि आएंगे ता हम लोगो थोड़ा बहुत पैसा भी मिलता है ठीक है आदमी छोड़ने के लिए उनको जाता है दूर तक जब वो जाते हैं कि अंत में हमको कुछ पैसा मिल जाए तो बहुत बढ़िया है ठीक है चलिया आई यह स्टोरी पर चलते हैं देगे जी तो यह नहीं चाहते हैं लेकिन यह मदर से बोलते भी हमने यह जगह चेंज कर दिया हमारा दूसरे जगह ट्रांसफर हो गया है क्योंकि यह अंडर सेक्रेटरी थे न लेकिन मान ने बोला नहीं बेटे वो तो आल्रेडी ट्रेन पर चड़ चुके हैं अब मैं उन्हें कैसे रोक सकती हूँ और उसमें भी भाई थे इनके और भाई और बहन का क्या प्रेम होता है भी नो वेरी विल ठीक है अब राइटर कहां पहुचते हैं अंडर सेक्रेटरी भी हम लोग बोल सकते अंडर सेक्रेटरी जहां हम बोलेंगे न सबसे पहला की नानू काका सेटेंड सुनियगा नानू काका जो है प्रस्ट क्लास सेुकेंड क्लास से आते हैं और इनके पास कीकट रहता है 3rd class का ठीक है सब उसे बड़ा क्विश्चन आखिर नानुका कार आए क्यूं थे यहना नानुका कार आ एक यूंते तो नानुका का उनका यहीं मक्सद था तू compr सुमी किसक टूमा में इसना साम मिनिस्टर्स कुछ मंत्रियों से मिलने के लिए और्सटा मिलने के लिए थे ठीक है क्यों में भलीquent आय थे गासे तो देखे कि मेरे मामा जी second class से आय थे मतलब second class में बैठे हैं लेकिन बाद में उन्हें पता चलता है कि उनके पास third class का ticket था वो ticket collector के सहारे आसानी से उनसे मिलने के लिए और स्टेषन के बाहर आ जाते हैं, अब यह जासे ही ठीक है पहुंशते हैं, जासे ही राइट्र सेकेंड गीर में गाली लगाने की कॉर्सिस करते हैं, ठीक है न, वैसे ही नानु काका पूछ देते हैं, तब भांजे, वेन विल यू आरेंस टू मीट मी एरेंस मिनिस्टर टू मीट मी कम मुझे मंत्रियों से मिला रहे हो तो इस पर भांजे का तो मतलब एक समझे की मंत्रियों से मिलाना भांजे के लिए बहूत बड़ा काम था मतलब इसलिए ये पताते है कि मैं ये आपका काम नहीं कर सकता हूँ क्योंकि मुझे ऐसा बताया गया है कि मिनिस्टर को भगवान से भी उपर मानना है मुझे एसा ट्रेनिंग दिया गया है ठीक है और और इतना ही नहीं इतना ही नहीं ठीक है जो सेक्रेटरी भी है ना सेक्रेटरी है हम तो अंडर सेक्रेटरी है उसको भी two steps मतलब हमसे उचाही देखना है मिनिस्टर को तो भगवान की तरह मानना है यहां सेक्रेटरी को भी मुझे ऐसा सिखाया गया है कि मैं प्राजिय की नाराज हो जाते हैं कि मैं यह सोच कराया था कि मेरे भांजे मिलाएगा ठीक है ना लेकिन ऐसा नहीं होता है आप से अब्जेक्टिफ पूछ देगा ठीक है कि क्यों नहीं मिलाये थे तो इनके लिए मंत्रियों से मिलाना इट वेरी डिफिकल्ट टास्क अब दो दिनों का छुट्टी लिए थे दो दिनों का छुट्टी लिए था अच्छा एक बात और हम कहना भूल गया कि यहां जो नानुका का है न यह आते ही बता दिये थे कि मैं भांजे यहां दो से तीन दिन रुखूंगा इससे जाधा नहीं रुख सकता हूं ठीक है यह दो क जाका कितने दिन रुखे दो से तीन दिनों तक यह आपको याद रखना ही होगा ठीक है ना अच्छा जी जब यह मंत्री के पास मिलने के लिए जब यह इसको मतलब नानुका का को ले जाते है ठीक है ना एक जगार आता है वहां पर लेकिन वहां मुलाकात नहीं होता है ठी एमर्जेंसी में होते थे तो अपने माद अरटांग का यूज करते थे मादर संग ठीक है ना अर्म य मातरी वाता required जैसे हम लोग कैसे मातरी वाता जब मानली आचरी में होती किसी को Gan deed और था कि आप अपना मातरी वाता ने उसकर येगा, आप इमर्जेंसी में है तो उस से घर आने वाले थे तव तक वहाँ देखते हैं कि एक तेजी से एक व्यक्तिकार को तेजी में पार कर रहा है ठीखें लेकिन एक चीज वहां अज़र्व किये नानू का की जो प्यक्ति उसकार में बैठा था ना वह व्यक्ति राइटर की तरफ यानि नानू नानु काका के भांजे की तरफ हाथ हिलाया इससे पता चला नानु काका को कि कहीं न कहीं से पहचानत्या होगा ठीक है ना तो नानु काका ने पूछा कि यह कौन है ठीक है बत्तमीज जो इतना तेज कार ले जा रहा है तो वहां से कौर मोडाता है वहां से कौर मोडाता है जी चुकि चाप्टर माई डियर थोड़ा सा बड़ा है तो हम चार है कि आप से एक भी कोश्चन ना छूटे ना समझे एक भी कोश्चन ना छूटे तो वहां से पता चला कि इस ब्यक्ति का नाम रती राम है इसका नाम क्या है जी रती राम ठीक है रती राम ठीक है न और रती रा सबीट था सोहन लाल रती राम सुनियेगा रती राम कोई थे पार्टी बास अब यहbones अब इतना बात नानुग आ सुनते हैं तो बहुत जादा खुछ हो जाते हैं कि यह जो कभी-कभी सोहन लाल भी लिख देता है कभी कभी मान लिजे रती राम सोहनलाल रती राम भी लिखता है तो उससे आप एक दम भी थोड़ा भी कन्फ्यूज मत होईएगा ठीक है ना सुरिए अब यहां नानुका का समझ गया कि जब हमारा मुलाकात इस व्यक्ति से हो जाए सोहनलाल रती राम से ठी ठीक है अब इतने पर प्लान बनाते हैं ठीक है ना भांजे के साथ कि चलो भांजे अब हम लोग चलते हैं किसके आहां पार्टी बॉस के आहां पार्टी बॉस कौन है जी सोहनलाल रती राम सोहनलाल रती राम ठीक है अब देखिए अब देखिए यह राइटर ये भी बतात हैं कि रती राम ठीक है ना मतलब सोहनलाल रती राम के बेटे ठीक है यह ट्रेड COME accountability जाने वाला था हुझ्ग वर कजए अब एक और बात भी हज़रात वरकतली कौन है इस चैप्टर में दजी एक अंबास्टर है ठीक है ambassador का मतलब राजदूत ठीक है राजदूत तो ये एक ambassador है लेकिन हजरत बरकत अली ने उनके बेटे को ठीक है अभी तक trade commissioner नहीं बनाया था तो इतना नानुका का सब स्टोरी सुनकर ठीक है ना वो समझ जाते हैं कि हमें क्या करना है और सीधा पहुंच जाते हैं किसके यहां सोहनलाल रतीराम के यहां ठीक है ठीक है अब वहां जाते हैं जब सुने उससे जाने से पहले ठीक है राइटर राइटर किस ड्रेस में जाते है तो यह जोधपूर कोट जोधपूर कोट याद रखिएगा यह इनका ड्रेस है जोधपूर कोट एंड ठीक है उनका पगड़ी किस टाइप का था तो औरेंज कलर का इतना याद रखिएगा औरेंज टरबन टाइए हुज और मतलब औरेंज टरबन बहुत बड़ा एक को मतल लाला जी के हैं ठीक है ना लाला सोहनलाल कहिए या सोहनलाल रतीराम कहिए ठीक है दोनों एक ही बात है अब वहाँ पहुचते हैं तो सबसे पहले वहाँ पहुचकर जूट बोलना स्टार्ट करते हैं क्योंकि ऐसे मिलना उनसे पॉसिबल नहीं था तो जूट बोलते हैं मतलब भानजे और मामा ठीक है चुकि वहाँ ये जमिंदार बन कर गए थे और भानजे को अपना एक सेक्रेटरी बना कर ले गए थे तो जैसे ही देखा कोई नहीं है बगल वाले रूम में मतलब सोहनलाल है तो पूरा ये जूट बोल रहे थे कि आज कौन सा दिन है भानजे तो भान नानुका का ने बताया कि हम लोग संडे को तो कहा थे बैरूत में थे अब बात यहां बैरूत का हो रहा है बात यहां बंबे का हो रहा है कि मुझसे ये मिलने के लिए बोल रहा है प्रेसिडेंट बोल रहा है बंबे से भी इसके तार पर तार भेजरा है कि आई ये हम से मिल यह मतलब प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट भी मतलब वीपी वाइस प्रेसिडेंट भी हम को हमसे मिलने के लिए बोल रहे हैं यह साब बात नानू का का बताते हैं अपने में चिला चिला कर जब यह जाते हैं किसके यहां किसके यहां तो पार्टी वास लाला सुहनलाल के यहां अब इतना जब सुनता है ठीक है और इतना ही नहीं वहाँ बात करते हजरत बरकतली का जो क्या था अमबैस्टर था और आपको याद होगा कि हजरत बरकतली ही वो ब्यक्ति था जो लाला सोहनलाल के बेटे को ट्रेड कमिशनर बनाने से मना कर दिया था जैसे ये बात सुना कौन लाला सोहनलाल तुरंत दोलकर आया कि भाई हमारे यहां कौन इतना बड़ा आदमी आया है ठीक है अब इतने में बातचीत होता है मैं सौट में बता देता हूँ बातचीत होता है तो नानू काका बताते हैं कि हजरत बरकतली तो मुझे बहुत एक जूट बोलते जाते हैं ठीक है और अंतता ये बता देते हैं नानू काका कि मैं आपके बेटे के लिए बात करूंगा हजरत बरकतली से क्योंकि हो मेरा कच्छा मतलब वो मुझे आज भी बड़ा भाई मानता है ठीक अब वहां नानू काका के बात को सुनकर काफी खुस हो ज जाते हैं जी तो कौन खुस हो जाते हैं आपको याद होना चाहिए लाला सोहनलाल लाला सोहनलाल काफी खुस हो जाता है ठीक है अब वहां ये नाम लेते हैं वेलफेयर मिनिस्टर का वेलफेयर मिनिस्टर का ठीक है ना और वेलफेयर मिनिस्टर का नाम लेते ही नानू काका मतलब जब नाम लेते हैं वेलफेर मिनिस्टर का ना तो नाम लेते हैं ये देखते हैं कि सोहन लाल उसका हस्ता हुआ चेहरा एकदम गायब हो जाता है क्योंकि लाला सोहन लाल और वेलफेर मिनिस्टर का रिलेशन कुछ अच्छा नहीं था और रिलेशन इसलिए खराब था क् की लाला सोहनलाल चाहते थे कि मैं अपने बेटे का साधी किसे कर दू किसे कर दू वेलफेयर मनिस्टर से लेकिन वेलफेयर मनिस्टर ने ये रिष्टा क्या कर दिया मना कर दिया ठीक है तो वहां से सबसे important information जो था important information लाला सोहनलाल के यहां ठीक है यह क्या प्राप्त किये क्या प्राप्त किये किसके बारे में किसके बारे में वेलफेर मिनिस्टर के यहां मतलब वेलफेर मिनिस्टर के बारे में अब वहां से यह चल देते हैं और चल देते हैं क्या कहा मिलने के लिए वेलफेर मिनिस्टर से मिलने के लिए ठीक है मतलब एक प्लान बनाने लगते हैं अपने भांजे से कहते हैं अब भांजे से बोलते हैं कि यदि हम लोग को वेलफेर मिनिस्टर के यहां जाना है तो उससे पहले हम लोग को बड़ा कार से ज खराने में लेकिन उससे पहले हम लोग को असली किरदार दिखना होगा तो किरदार असली दिखने के लिए सबसे पहले नानू का किसका सहारा लेते हैं धोबी का बहुत इंपोर्टेंट धोबी का सहारा लेते हैं अपना ओल्ड कोट में एक हजार रुपे मतलब जो नोट होता मतलब एक चेक होता है ठीक है वहीं डाल देते हैं ठीक है और धोबी भी उनसे agree होता है जैसे ही नानु काका और राइटर जाते हैं कार लेने के लिए मतलब हाडे पर बड़ा कार लेने के लिए ठीक है सीका आटो डीलर ये कार वाले का माले ज़क एक address था सीका ओटो डिलर आप याद रखिएगा बहुत इंपोर्टेंट है ठीक है ना इसके पास जब यह जाते हैं ठीक है तो उधर से धोबी यह मतलब एक पहले से ही प्लान था एक का एक हाथ में उनका कोट और एक हाथ में एक हजार का ओचेक लहराते हुए आता है और बोलता है कि महराज आपको पता है आपने-अपने कोट में क्या छोड़ा है एक हजार रूपिया वन थाउजंट उस टाइम वन ठाउजंट एक बहुत बड़ा इमाउंट था ना लेकिन यह तो नानू का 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 चाल था ठीक है नानू का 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 चाल था ताकि सामने वाला जो सिर्का ओटो है ना यह हमसे क्या हो जाए इंप्रेस हो जाए और आसानी से काम हो जाए हम लुक और हुआ भी ऐसा ही फाइनली उन्होंने कार ले लिया ठीक है लेकिन लेकिन एक बत और यह धोबी को दो रुपए रिवार्ड के रूप में देते हैं यह भी आपसे कोस्चन पुछता है अब रुपए कितने रुपए उस कोट में मतलब एक चेक रखे थे 1000 रुपई ठीक है अब यह जाते हैं उसी कार्स एकदम क्या बन गर क्या बन कर जाते हैं सुनिएगा सुनिएगा हेरेडेटरी है पंडित और महराजा अपनिनार मतलब राजघराने का एक बहूट बड़ा पंडित बनकर यह जाते हैं आपको ध्यान रखना होगा एक बहूत बड़ा पंडित बनकर जाते हैं ठीक है ताकि मतलब इनको मालूम था क्या मालूम था याद है आप लोगो ना इनको मालूम था ठीक है कि जब मैं ठीक है क्या इनको क्या मालूम था कि आज भी ठीक है वेलफियर मिनिस्टर के बेटी का साधी नहीं हुआ है और वहां से यह भी इनफर्मेशन यह प्राप किये थे अभम कहना भूल से कि निनलासे की निनלאर का जो राजकुमार था उसी से मतलब वह अपने बेटी का साधी करना चाहता था इसलिए एक उनलूर एक जगह है ृथि के मतलब Self fet ननू का का बन गया थे थीख ताकि हमारा मुलकात असानी से वेलफेर मिनिस्टर से हो जाए वहाँ जाकर इन्होंने नानू काका ने मिनिस्टर से मतलब मिलना नहीं चाहा बलकि एक डायरी में वो खोता है ठीक है ना राजघराने में ऐसा होता है कि आप उसी में मेंसन जब करिएगा ना आपके बाते को लिखा जाता है ठीक है ना उसमें लिखा जाता है कि आप क्यूं आये थे अब यह जल्ली गया उसीज को लिखा लेकिन यह सब चीज देख रहा था कौन वेलफेर मिनिस्टर ठीक है कि भाई हमारे यहां बहुत बड़ा कौन आ गया ठीक है इतना बड़ा पंडितनी नौर का ठीक है और लास्ट में होता क्या है जी लास्ट में होता क्या है वहां से तो नानु काका चल देते हैं ठीक है लास्ट में वेलफेर मिनिस्टर याद रखिएगा वेलफेर मि मिलने के लिए दिल्ली एड्रेस पर ठीक है ना दिल्ली एड्रेस पर ठीक है आते हैं नानु का का से मिलने के लिए यानि इसमें जूट बोल बोल कर मंतरी से नानु का का मिल लेते हैं ठीक है वेलफेर मिनिस्टर भी समझ ये कि उनके घर आ जाते हैं उनसे मिलने के लिए ठीक इतना ही कहानी आपका है उनके पास एक अबलीटी है जूठ बोलने का लेकिन अंत में ठीक है थोड़ा बहुत राइटर डरते हैं कि अगर मनिस्टर को पता चलेगा कि निनौर से मेरे मामा जी का बहुत मतलब थोड़ा सा भी रिस्ता नहीं तो क्या होगा मन ही मन डर रहे थे लेकिन अंत में ये भी सोच लेते हैं कि जब मामा जी ऐसे ऐसे सिच्वेशन को हैंडल कर लिये हैं तो ये तो उनके सामने छोटा ही ठीक है छोटा ही मतलब सिच्वेशन होगा अंत में ये एगरी हो जाते हैं अपने मामा जी से ठीक है तो आपको ये वीड ठीक है इस टोरी अफ इंगली का कमेंट आ रहा है अगले वीडियो में हम यहीं देखेंगे चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में जैहिंत